हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो यार यूट्यूब चैनल इंगलिश फैमिली 87 अपनी इस वीडियो दे विच आप अगल करांगे बी ये समेस्टर सेकंड उस दे ज़े अपनी 10th पोईम है गुडबाई पार्टी फॉर मिस्पुश्पा टी एस रिटन बाई निजम जैकल इस पोईम दे विच की है देखो ओ जानलने है अबाउट दे पोईम इस पोईम इस अस्टायर ओन इंडियन इंगलिश दे उपर ये जडि़ी पोईम एक स्टायर है मतलब के जड़ी अपने इंडियन ने जड़े ओ इंगलिश ने जड़ी हो गलत बोल देने ओस चीज दा भी एस दे विच मतलब इस पोईम दे विच थोड़ा जा मजा कुड़ाएगे मतलब के जड़ी अपने इंडियन ने ओ गलत इंगलिश बोल देने ओस चीज दा मजा के थोड़ा जा उड़ाया गया है और इस पोईम दे विच एड़ा दस्य आगया के उनना दी यड़ी सिस्टर है जिते हो कम कर दे सी नाल कम कर दी सी मिस पुषपा ओहन फॉर्ण कंट्री जा रही है ते ओस नू ओह मतलब के वेस्ट विशेश ने जड़ी है ओ दे रहने तो दे रहेंज़ आ फेर्वेल पार्टी तो विश हर एपी जर्णी ओस दी हैपी जर्णी दे लई मतलब उसनू पार्टी जड़ी मिस पुषपा दे लीक पार्टी रेंज कीती हो नने मतलब के उनना लोग का नू हाइलाइट करन दे ली जड़े की इनक्रेक्ट इंग्लिश बोल देने मिस पुषपा बिलोंग तो आ नॉबल फैमिली एथे दर नहीं होगा एथे दुसी मिस तो स्टार करने एक अट देने के एक नॉबल फैमिली दे विच ओ बिलोंग कर दिया एड़ी मिस पुषपा है बहुत वदी है फैमिली चो हर फदर वाज अ फेमस लॉयर एंड इन दे अन्ड दे पोईट विश इस फॉर मिस पुषपा हैपी जर्नी है जड़ी हो विश कर दे अगे देखो अपनी एस पोईम दा लॉंग को शनाइड़ा वह आपकर दियां समरी होवे कुछ भी होवे कौम नहीं अपने करनेक गुडबाई पार्टी फॉर मिस पुषपा टी एस बाई निजम इजेकल इस अ स्टायर ऑन इंडियन इंग्लिश टेक स्टायर है व्यंग है इन दिस पोईम दा पोईट अगें अगें यूज़ दा प्रेजेंट अगें अगें यूज़ देखके बहुत हाथ सांद है जिसनों सुनके दो तिन दिना दे बिच जड़ी उनना दी डियर सिस्टर है पुषपा ओ फॉर्न कंट्री जा रही है उसनों हैपी जर्नी कहन दे लिए उनना एक पार्टी जड़ी अरेंज किती है वो कहन दे है मतलब अगे कह रहे है कि सारे ही जान देने दे स्वीट नेचर ओफ मिस पुषपा भी पुषपा दा किनना जादे स्वीट नेचर है वो इस स्माइलिंग और स्माइलिंग फॉर नो रीजन जड़ी की हमेशा बिना कारण तो स्माइल ही कर दी रहेंदी है यह नहीं है कि दिखावे लिए स्वीट नेचर है मतलब के अंदरों भी स्वीट ही है हूँ दपोईट यूज़े प्रेजेंट कॉंटिनूस टैंस इन प्लेस ओफ सिंपल प्रेजेंट टैंस तो हाइलाइट सच पीपल हूँ स्पीक इनक्रेक्ट इंगलिश मतलब प्रेजेंट कॉंटिनूस टैंस दा यूज़ कर दे है प्रेजेंट सिंपल दी जगाते उनना लोग का नों हाइलाइट करन दे लिए जड़े की गलत इंगलिश बोल देने मतलब के उस दे पेता जिड़े वो लोईर सी गे बलसर नादी जगाते जा फिर सूर्थ नादी जगाते उसनों क्लियरली कहेंड़े रिमेंबर नहीं हेगा बट दा पोईट सिड़नली रिमेंबर पर अचानक पोईट नों याद आउंदा है that the place where मिस पुषपाज फादर वाज़ अ फेमस लोईर वाज़ सूर्थ के जथे हो फेमस लोईर सी गा ओ जगाता नाम सूर्थ सी गा because he had stared there once with his uncle's very old friend क्योंकि एक बार हो थे हो आपने uncle दे very old friend सी गा पुराना दोस्त सी गा उस दे नालो थे रहा सी गा एक बार whose wife जिस दी wife was a nice cook इथे तुसी was a nice cook दी जगाते तुसी कर लेना है wife was cooking nicely मतलब wrong लिखने क्योंकि present continues the use कर दे हो बार बार ना पाने ओही चीज़ दखो नहीं है तर दबार इंक्रेक्टिंग लिखने उसने use की ती the poet comes to the point again दबारे point त्या हो दै अपना दबारा फेर मतलब जेड़ा कम दे point त्या हो एंड स्टार्स प्रेजिंग मिस्पुश्पा अते मिस्पुश्पा जी उस दी तारीफ करन लग जेंदा है He says that she is very popular with men and women मतलब के मर्द और दोनों ही उसनों बहुत ज्यादा मतलब प्यार कर देने ते famous है बहुत हो Whenever he asked her जोदों भी हो उसनों कदे to do anything कोई करन ले कोई कम करन दे ले कहन देने She always did ओ हमेशा कम कर दे कदे भी जबाब ने ने दी The poet appreciates her for this quality He appreciates Miss Pushpa for her sweet nature because she never says no to anybody if she is asked to do any work जे कर कुछ भी उनूं कम करन दे ले कह जावे ता कदे भी हो किसे नूं no आ येड़ा हो नहीं कहन दी So the poet wishes her a happy journey The poet उसनूं happy journey जे यहो wish कर दे Because she is leaving for a foreign country क्योंकि foreign country जा रही है To improve her future मतलो के अपना future है येड़ा हो improve कर दे ले The speaker concludes his amusing speech ता येड़ा speaker है अपनी speech दा conclude कर दा है मतलो end ते पहुंच दा है Saying that एगल कह के They are wishing Miss Pushpa will do the summing up के येड़ी Miss Pushpa हो end दे उपर येडी Miss Pushpa कुछ बोले When the other speaker finish their talk जो दो दूसरे speaker सारे अपनी गल्वात है येड़ी हो खत्म कर लें देने He wants to say that Miss Pushpa will respond to their words of praise in the end ओ चाओंदेने के end दे विच्च जड़े उनना दे शब्दोसने उनना ने कहे Miss Pushpa न उनना दी तारीफ कीती ओ सदा respond आ येड़ा हो जवाब Miss Pushpa दे वे Thus the poet makes ता इस तरह जेड़ा poet makes fun of the faulty Indian way of speaking English ता इस तरह इस poem दे विच्च जेड़ा poet है ओ इंडियन ने जेड़े उनना दी faulty English है जेड़ी गल्त English बोल देने हो उनना दा मुजाक है जेड़ा उड़ाउंदे इस poem दे विच्च अगे देखो अपनी इस poem दे reference to the context आड़े वा पकर दियां सब तो पहला देखो अपना first stanza इस दा सब तो पहला context आड़े वा देख दियां सारा आंदे लिड़ों कोमन ही आपकरांगे दीस lines have been taken from the poem Goodbye Party for Miss Pushpa T.S written by famous Indian English poet Nizam Azekal The poem is a historical and humorous work about how some semi educated semi educated हुंदा अर्द जा फिर अद्दा मतलब अद्दे कपड़े लिखे जादा पड़े लिखे ना होना semi educated people in India speak English के किद्दा जड़े इंडिया दे लोक ने जड़े जादा पड़े लिखे नहीं है अर्द कपड़े लिखे ने ओ किस तरह English है जड़े यहो बोल देने गल्थ अगे explanation in these lines the poet says that their dear sister Miss Pushpa is leaving for a foreign country in two three days के उनना दे यहीड़े dear sister है Mr. Pushpa अपना Miss Pushpa सोरी ओ मतलब दो तेन दिना दे विच्च foreign country आ रही है they have arranged a farewell party to wish her a happy journey उसनों happy journey कहन दे लिए उनना एक पार्टी है जड़ी हो arrange कीती है अगे second stage अपना जड़ा इसदा context है ओ तुसीने बिल्कुल same as before जिस तरह पहलना जड़ा हो ही रखना है अगे उससे एक्स्प्लेनेशन एड़ी हो देखो in these lines the speaker says that all know के सारे ही जान देने the sweet nature of Miss Pushpa who is smiling and smiling for no reason जड़ी हमें साथ smile अपनी smile कर दी रहें दी है she has a sweet nature not only external but internal also ओसदा एड़ा nature है बाहरी तोरते नी अंदरों भी मतलब ओसदा sweet nature है अगे third अपना stanza context same as before explanation देखो अगे in these lines the poet uses present continuous tense in place of simple present tense simple present tense दी जगा ते continues दा यूज़ कर दा है to highlight such people उनना लोकानू highlight करने ली who speak incorrect English जड़े की गलत English बोल देने he says that Miss Pushpa belongs to a novel family बदिया family जो बिलॉंग कर दी है her father was a famous lawyer in बलसर और सूरत he does not remember clearly उसनों चंगी तना जाद नहीं है अगे fourth stanza देखो एस दाइडा context है same as before ही रहेगा is the explanation the poet suddenly remembers that the place where Miss Pushpa's father was a famous lawyer was सूरत फिर उसने कदम जाद होंदा है के ओहो जगा सूरत सी जित्थे हो सदा पेता जड़ा हो lawyer सी का because he had stared there once with his uncle's very old friend whose wife was a nice cook इत्थे भी तुसी same हो ही चीज़ लिखनी है whose wife was cooking nicely एस same आप पहलना पढ़ चुके है he uses again the incorrect English wife was cooking nicely मतलो के द्वारा फिर incorrect English है जड़ी हो सदा यूज कर दा है अगे फिफ्थ अपना स्टेंजा context same as before अगे स्टेंशन देखो in these lines the poet comes to the point again द्वारे point ते हो दा है and starts praising Miss Pushpa he says that she is very popular with men and women मतलो के मर्द और औरत यहने जोनों ही उननों बहुत जादा पसंद कर दे सीगे Miss Pushpa नो whenever he asked her to do anything जोदों भी उसनों कुछ करन दे ली कहा जान दा she always did हो हमेशा उकम कर दी the poet appreciates her for his quality पर इस quality दे ली for this quality इस quality दे ली डा poet ओस दी तारीफ है जडियो कर दे अग्या अपना 6th stand जाज़ा है तुसी एहे देखो लिख लेना है context टाज़ा है इस दा तुसीने same as before पहलना बड़ा ही करना है against the explanation देखो in these lines the poet appreciates Miss Pushpa for her sweet nature because she never says no to anybody if she is asked to do any work कोई भी कम करन दे ली उसनों के हांदा कदे भी हो जवाब नहीं दिसी so the poet wishes her a happy journey because she is leaving for a foreign country to improve her future अपना future improve करन दे ली हो foreign country जा रिया है अग्य सत्म अपना संटेज्जा context से में ही रहेगा explanation देखो in these lines the speaker concludes his amusing speech saying that they are wishing Miss Pushpa happy journey मतलों के end कर दे अपनी speech दा एगल कहके के हो happy journey येड़ी wish कर देने Miss Pushpa नू he informs that Miss Pushpa will do the summing up के Miss Pushpa हून summing up end दे कुछ बोलूगी when the other speaker finishes their talk जेदो दूसरे येड़े सारे अपना बोलना मतलब अपना सारा बोलन देने he wants to say that Miss Pushpa will respond to their words of praises भी जेड़ी उनना ने तारीफ करिया Miss Pushpa न रजवाब दे वे in the end एंड दे विच्चे थज दा पोईट makes fun of the faulty Indian way of speaking English इस तना इड़ा पोईट है Indian English देड़ी मजा के हो डाउंद है जे कर वीडियो चंगी लगी है ताब वीडियो नूँ लाइक शेयर ते कमेंट जरूर करो और जे कर तुसी चैनल उपर नवे हो ताब चैनल नूँ सब्सक्राइब करना बिलकुल नहीं पूलना सो मिल दें अगली वीडियो लेके उन तक देओ इजाजत तेंक यू सुमाट